Hello guys, welcome back to JK practice. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम english आपका जो टॉपिक है jkssb का, उसमें एक टॉपिक है, दो हैं, सिनोनिम्स और Antonyms. सिनोनिम्स और Antonyms की बात करेंगे। इसमें क्या होता है कि देखिए, जो चैनल पे न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आने वाली कोई भी हमारी वीडियो की अपडेट होगी आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं सिनोनिम्स क्या होते हैं और Antonyms क्या होते हैं। बचपन में आपने पढ़ा होगा कि सिनोनिम्स और Antonyms, ठीक है, तो ये अगर नहीं याद है तो मैं आपको याद करवा देता हूँ। सिमिलर वर्ड, ठीक है, सिमिलर वर्ड और इसको बोलते हैं ऑपोजिट वर्ड, इनको याद रखना, ठीक है। एस से सिमिलर और ए से अगर जो पीछे बचा वो ऑपोजिट। Antonyms हो गए आपके ऑपोजिट वर्ड आ जाते हैं और सिनोनिम्स आपके सिमिलर वर्ड आ जाते हैं, ठीक है। अब जैसे मैं बात करता हूँ, एक वर्ड दिया है, मैं भी अब वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना, मैं ये भी बताऊँगा कि एग्ज़ाम में आपको इसके रिलेटेड किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वो चीज़ मैं आपको यहाँ पे डिस्कशन करने जा रहा हूँ, ठीक है। अबेंडन, अबेंडन का मतलब होता है क्या है? अबेंडन का मतलब होता है कि किसी चीज़ को छोड़ देना, छोड़ देना। तो आपसे अगर पूछा जाए कि what is the similar meaning और सिनोनिम्स ऑफ अबेंडन, तो वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन दिए होंगे, क्या पता आपको ये इतने से ऑप्शन दिए होंगे, चार, नन ऑफ ये दिया होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपने वो आपको ये डिपेंड करती है कि आपको english का कितना नॉलेज है और कितना आप रीडिंग पे चलते हो, कितनी आप रीडिंग करते हो, ठीक है, पर डे की। तो ये चीज़ें आपको उसी फील्ड से मिलेंगी। अब जो अब बात कर रहे थे हम आरसी की, जो आरसी था हमारा, तो आरसी भी हमारा इसी फील्ड पे आता है कि रीडिंग आप कितनी करते हो, इट्स डिपेंड्स ऑन दैट, ठीक है। अबेंडन, अबेंडन हो गया किसी चीज़ को छोड़ना, और फॉर्स की सीज, सीज का मतलब होता है किसी चीज़ को रोकना, ये भी इसका सिमिलर वर्ड है। और फॉर्सेक, ये भी इसका मतलब होता है त्यागना, ठीक है, त्यागना मतलब रोकना, त्यागना और किसी चीज़ को छोड़ना, ये एक ही कैटेगरी की है। कंटिन्यू, कंटिन्यू का मतलब होता है कि छोड़ना नहीं, जाने दो, रोक मतलब कंटिन्यू जाने देना, कांस्टेंट रखना, ठीक है। तो वो चीज़ होगी आपकी Antonyms, ठीक है। अगर यहाँ कंटिन्यू, सॉरी, अगर यहाँ पे ये वाला वर्ड यहाँ पे होता तो ये वाला मेरा यहाँ पे होता, ठीक है। अब अबहौर की बात करें, अबहौर का मतलब होता है किसी से बहुत ही ज़्यादा नफरत करना या कि घृणा करना, ठीक है। उसका हेट आ गया, हेट तो पता ही नफरत करते हैं, लॉथ का पता भी है आपको, डिटेस्ट, किसी किसी कोई मतलब कि एक प्यार नहीं करना कुछ, ठीक है। तो इसका ऑपोजिट आपका लाइक आ जाता है, फिर उसका ऑपोजिट आपका लव आ जाता है, तो एक अडोर भी आता है, ठीक है, एडोर, इसको भी हम ये बोलते हैं, ठीक है। अवॉइडिंग, अवॉइडिंग होता है आपका, इसके आपके जो डिफरेंट डिफरेंट सिनोनिम्स Antonyms दिए हैं, तो ये भी आप।
तो अबाइडिंग का मतलब होता है कि जो चीज़ आपके साथ हो, ठीक है, कि जो आपको लगता हो कि ये मेरे साथ है, टेम्परेरी स्थित हो यहाँ पे, ठीक है। एंडूरिंग का भी मतलब वही होता है, एवर लास्टिंग का भी वही होता है, और फ्लीटिंग टेम्पररी, ये भी टेम्परेरी का मतलब होता है कि थोड़ी देर के लिए, पता नहीं कब के लिए, बट थोड़ी देर के लिए, ठीक है। अब एबल का मतलब क्या होता है, एबल होता है कोई चीज़ का होना, ठीक है। एबल जैसे बोलते हैं ना, नेटवर्क इज़ नॉट अवेलेबल, ठीक है ना, नेटवर्क नहीं है, एबल का मतलब होना, ठीक है। प्रोफिशेंट्स का भी मतलब होता है, कॉम्पिटेंट का मतलब होता है, इनकम्पिटेंट इसका अपोजिट, ठीक है, मतलब नहीं होना, अनफिट का मतलब इसको हम अनेबल भी इसका आपका Antonyms आ सकता है, ठीक है। एबिलिटी होती है, आपको पता है एबिलिटी एक स्किल होती है हमारे अंदर, जो एक पावर होती है जो हमें बताती है कि करना क्या है, किस तरह से काम करना है, ये होती है। डिसेबिलिटी होती है कि ना कुछ करना, कुछ कर पाने की क्षमता, ना कुछ कर। इनएबिलिटी, इनएबिलिटी आपका एबिलिटी का ऑपोजिट हो जाता है। अप्रोप्टिव, अप्रोप्टिव का मतलब होता है कि आ, कोई चीज़, कोई काम करते हैं हम, सक्सेसफुल नहीं हो पाती, ठीक है ना, फ्रूटलेस रह जाती है, फर्टाइल नहीं होती, कंप्लीट नहीं हो पाती। तो इसका जो आपका होता है ऑपोजिट होगा वो आपका फ्रूटफुल होगा, यानी कि वो सक्सेसफुल हो गई है, ठीक है। एबॉलिश्ड, एबॉलिश्ड का मतलब होता है किसी चीज़ को ख़त्म कर देना, ठीक है, डिस्ट्रॉय करना, अंडू करना, रिस्टोर, रिवाइव। रिवाइव, रिवाइव का तो सबको पता ही है, इस ये तो सबको क्लियर हो गया होगा जो पबजी प्लेयर हैं, तो अब तो पबजी नहीं है। <laughs> तो आई होप कि सिनोनिम्स Antonyms क्या होता है, बेसिक से मैंने आपको ये चीज़ बता दी। अब एग्ज़ाम में किस तरह से क्वेश्चन आता है वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स एग्ज़ाम में आपको इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो आपको चार ऑप्शन होंगे, ये पांच हैं, इसको भूल जाइए। ट्रोड्यूस का क्या मतलब होता है, ट्रोड्यूस का मतलब कि अगर मैं बात करूं, ट्रोड्यूस का मतलब होता है कि किसी बन, किसी को हमने मतलब कि उसका नाम बदनाम कर दिया, ठीक है, वो होता है ट्रोड्यूस। तो इसका हमने सिमिलर पूछा, घबराना नहीं है कि सिमिलर और सिनोनिम्स में कोई फ़र्क है, कोई फ़र्क नहीं है, ठीक है, सेम होता है। डिफेम होता है इसका सेम, ठीक है। उसके बाद बात करूं, उसके बाद ट्रेल को हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि ट्रेल कोई चीज़ को मतलब कि जैसे मैं बात करूं कोई सिंबल बोलो, ठीक है, किस चीज़ का निशान बोल सकते हो ना, जैसे कंपनी होती है एचपी होती है, ठीक है, आपको कैसे पता चलता है कि एचपी कंपनी है, क्या एचपी कंपनी का लैपटॉप है, उस पर एक निशान बना होता हुआ है, ठीक है, इस तरह से कुछ लिखा होता है, निशान होता है, उस तरह से पहचानते हैं हम। तो जो ट्रेल का जो सिमिलर वर्ड होगा वो आपका ड्रैग होगा। ड्रैग क्योंकि आप करते हो ना, जो आपको इस तरह सा लैपटॉप जो यूज़ करते हैं इस तरह से कुछ दिखता है, ठीक है, एरो बोलते हैं, बट वो ड्रैगिंग करता है कभी इधर कभी उधर। तो दोस्तों आपने क्या करना है, जो ये आपका थर्ड क्वेश्चन है इसका आंसर जो आपने कमेंट बॉक्स में करना है कि सिमिलर वर्ड क्या होगा। तो फिफ्थ को आप भूल जाइए, ठीक है, फिफ्थ ऑप्शन आपका लिए नहीं है।
तो आपने चार ऑप्शन में से इसका चूज़ करके बताना कि इसका राइट ऑप्शन कौन सा है। तो जो डेमो था आपको Antonyms सिंटोनिम्स का वही आपको आ गया। इसी तरह से जो Antonyms होते हैं वो आपको से पूछ लिया जाएगा which of the following words is antonyms in the meaning, ठीक है, कौन से वर्ड का Antonyms है, ठीक है। जैसे लव हो गया, लव का आपका हेट होता है, ठीक है ना। इस तरह से चीज़ें आएंगी आपको एग्जाम में, ठीक है। तो ओके गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें, share करें।